नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech पे। दोस्तों आज वीडियो में हम बात करेंगे सीमेंट सेक्टर से रिलेटेड स्टॉक के बारे में, जिसका नाम है दोस्तों जेके सीमेंट। जी हाँ दोस्तों, जेके सीमेंट का क्वार्टर थ्री के नतीजे आए हैं और ये जो नतीजे आए हैं, जो क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट आया है दोस्तों, ये बेहद ही अजीब और चौंकाने वाले नतीजे हैं। और इस बेसिस पे आप कह सकते हैं कि इसके जो रिजल्ट आए हैं उस बेसिस पे जो है जेके सीमेंट में एक बड़ा धमाका हो सकता है और जेके सीमेंट का जो बावन वीक का हाई है वो भी आपको ब्रेक होते हुए यहाँ पर दिखेगा। तो बने रहिए Jk EduTech में और वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। हम सारी चीज़ों को कवर करने की कोशिश करेंगे कि इस क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में जेके सीमेंट को कितना प्रॉफिट हुआ है और आगे की हमारी रणनीति क्या होनी चाहिए, चार्ट क्या कह रहा है, इसके अलावा जेके सीमेंट में किस प्रकार की अपॉर्चुनिटी बनी हुई है। तो बने रहिए Jk EduTech के साथ। देखिए दोस्तों, जो जेके सीमेंट का जो ए क्यू थ्री यानी कि क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है, इसमें जेके सीमेंट को जो है सेवेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। जी हाँ दोस्तों, पचहत्तर परसेंट इसका प्रॉफिट पिछले क्वार्टर रिजल्ट यानी पिछले ईयर की तुलना में इस साल जो है जेके सीमेंट को सेवेंटी फाइव परसेंट का मुनाफा नेट प्रॉफिट हुआ है। और इस साल मुनाफा दोस्तों हुआ है दो सौ सत्रह करोड़ रुपए का, दो सौ सत्रह करोड़ अट्ठाईस लाख का नेट बेनिफिट हुआ है दिसंबर इसके क्वार्टर इंडेड दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी के, यानी कि इसका जो तकरीबन मोटा मोटी इसका पचहत्तर परसेंट का उछाल देखने को मिला है। पिछले साल यानी दो हज़ार उन्नीस का आप क्वार्टर रिजल्ट कंपेयर करें तो पिछले दो दो हज़ार उन्नीस में जेके सीमेंट को एक सौ चौबीस करोड़ उनतीस करोड़ एक सौ चौबीस करोड़ उनतीस लाख का फ़ायदा हुआ था। इसके अलावा जेके सीमेंट का दोस्तों जो ऑपरेशनल कॉस्ट है वो भी बढ़ा है और चौदह सौ इकहत्तर करोड़ से अट्ठारह सौ बत्तीस करोड़ इसका हुआ है रेवेन्यू। ये भी एक अच्छी बात है कि जेके सीमेंट लगातार ग्रोथ कर रहा है और इसके ग्रोथ होने के पीछे मेन रीजंस क्या है वो भी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि जेके सीमेंट में हमारी रणनीति किस प्रकार की होनी चाहिए। देखिए, जेके सीमेंट इसके अलावा फोर मिलियन टन पर एनम का जो एक प्लान स्थापित करने जा रहा है और इसके लिए इसकी जो बोर्ड की टीम है उसने अप्रूवल दे दिया है जेके सीमेंट को कि वो जो है फोर मिलियन टन प्रति ईयर यानी कि पर एनम यानी फोर मिलियन टन का सीमेंट का प्लांट का प्रोडक्शन यहाँ पर होगा। ये भी एक बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में उन्नीस उनतीस सौ सत्तर करोड़ का प्रोजेक्ट जो है स्थापित करने की बात चल रही है जेके सीमेंट के द्वारा। आपको पता है कि कंस्ट्रक्शन का काम कभी बंद नहीं हो सकता और कंस्ट्रक्शन हमेशा चालू होने वाला एक ऐसा सेक्टर है, इसीलिए जेके सीमेंट में अपॉर्चुनिटी अभी भी बनी हुई है। और जो उनतीस सौ सत्तर करोड़ का प्रोजेक्ट दोस्तों यूपी में स्थापित होगा, ये जो है जेके सीमेंट के शेयर में जो है और ज़्यादा तेज़ी लाने के लिए कारगर साबित होगा। अब हम बात करते हैं कि जेके सीमेंट में क्या इतने हायर लेवल पर हमें इसमें अपना पोजीशन बनाना चाहिए या यहाँ से एग्जिट हो जाना चाहिए।
या प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए या होल्ड करनी चाहिए। देखिए, जेके सीमेंट की बात छोड़िए, आप किसी भी सीमेंट सेक्टर को देख लें, उसमें लगातार ग्रोथ हो रहा है। चाहे आप एसीसी सीमेंट को देखें, अंबुजा सीमेंट को देखें या रिलायंस सीमेंट को देखें, सीमेंट का कोई भी स्टॉक आज जो है जंप कर रहा है, उसका मेन कारण एक ही है कि सीमेंट की डिमांड हमेशा बनी रहेगी। क्योंकि जब तक जब जब घर बनेगा, जब जब लोगों के मकान बनेंगे, प्लाट बनेंगे, बिल्डिंगें बनेंगी, ऑफिस बनेंगे, तो इंफ्रास्ट्रक्चर का जो काम होगा उनमें सीमेंट जो है आवश्यक होगा। तो सीमेंट के साथ साथ आपको पता है कि जेके वाइट सीमेंट, यानी कि जिसे हम जेके बिरला पुट्टी कहते हैं, जब घर बनता है तो पेंट होने से पहले जो पुट्टी लगाई जाती है वो भी जेके वाइट सीमेंट या सीमेंट के साथ साथ जेके वाइट सीमेंट का पहले लेप लगाया जाता है, उसके बाद पुट्टी लगाई जाती है जेके सीमेंट की। तो एक तरह से कह सकते हैं कि जेके सीमेंट जो है आ, के साथ साथ इसके इंटीरियर डिजाइन के काम के लिए भी किया जाता है। तो जेके सीमेंट एक ब्रांड है और जेके वाइट सीमेंट जो है एक और दूसरा ब्रांड है, इसी की एक प्रोडक्शन प्रोडक्ट है। तो जेके सीमेंट में अपॉर्चुनिटी अभी भी है और पहले थी और आगे भी होगी, क्योंकि मैं बार बार बोल रहा हूं दोस्तों कि कंस्ट्रक्शन का काम अभी तेज़ी के साथ चल रहा है। जितना डेवलप चाहिए उतना डेवलप हो नहीं रहा है, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट पूरा सपोर्ट कर रही है, क्योंकि जनसंख्या विस्फोट को कंट्रोल करना इतना आसान काम नहीं है और जनसंख्या विस्फोट के कारण मकान की आवश्यकता हमेशा पड़ेगी। और देखिए, आप लॉकडाउन में देखिए सारे सेक्टर बंद थे, तो उस सेक्टर में भी कंस्ट्रक्शन का काम थोड़ा सा डाउन हो गया था, लेकिन फिर बाद में एक कंस्ट्रक्शन का काम स्टार्ट हो गया है। अब तो वैक्सीन भी बन गई है। तो देखिए, त्रासदी जब आती है तो वो सदियों में आती है और ऐसा नहीं कि हमेशा कोरोना रहेगा। कोरोना का खौफ धीरे धीरे लोगों के मन से ख़त्म हो गया है और लोग अपने घरों का मरम्मत कराएंगे, पेंट कराएंगे, मकान बनवाएंगे, तो उसमें सीमेंट की आवश्यकता तो पड़ेगी। अब बात करेंगे टेक्निकल कि इसके प्रमोटर होल्डिंग की शेयर होल्डिंग कितनी है। देखिए, जेके सीमेंट में संतावन दशमलव चौहत्तर परसेंट की share holding promoter and promoter group की है और बयालीस दशमलव छब्बीस परसेंट की शेयर होल्डिंग जेके सीमेंट में पब्लिक के पास है, यानी आम जनता रिटेलर के पास 42.26 परसेंट की शेयर होल्डिंग है। इसके अलावा अब हम जानेंगे कि जेके सीमेंट का बावन वीक का हाई प्राइस क्या है। देखिए, जो जेके सीमेंट का बावन वीक का हाई प्राइस है दोस्तों, वो इसी साल सात जनवरी 2021 को बना था तेईस सौ पचासी रुपये चालीस पैसे और तेईस मार्च 2020 को जेके सीमेंट का बावन वीक का लो प्राइस था सात सौ पंचानवे रुपये पच्चीस पैसे। और देखिए तो इसका मार्केट कैप सात हज़ार दो सौ तिरसठ करोड़ तेईस लाख का, यानी मार्केट कैप भी ठीक ठाक है। और जेके सीमेंट का यदि आप रिटर्न देखें तो आश्चर्य हो जाएंगे, क्योंकि यदि आप देखें तो जेके सीमेंट ने कई गुने का रिटर्न दिया है। एक टाइम ऐसा था कि जेके सीमेंट 110 115 के भाव भाव पे था, लेकिन आज जेके सीमेंट बाईस सौ पैंतालीस रुपये के भाव पे चल रहा है। तो देखिए, जब भी किसी स्टॉक्स में आप लंबा जाते हैं, मैं बार बार हर एक वीडियो में आप लोगों को सिखाने की, पढ़ाने की कोशिश करता हूं कि देखिए कोई भी स्टॉक्स हो, यदि आप उसमें लॉन्ग टर्म की दृष्टि रखते हैं, लंबा सोचते हैं, तो वो आपको फ़ायदा ज़रूर होगा, क्योंकि किसी ने तो किसी ने इन्वेस्ट ज़रूर किया होगा दो हज़ार तीन चार में, और जिसने भी इन्वेस्ट किया होगा आज वो जो है करोड़ों में है। बात करें फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में तो बाईस सौ संतानवे रुपये पचास पैसे से ओपन हुआ, बाईस सौ निन्यानवे रुपये इसका हाई रहा और बाईस सौ पच्चीस रुपये जेके सीमेंट का लो रहा। और जेके सीमेंट ने बाईस सौ अड़तीस रुपये बाईस सौ अड़तीस रुपये दस पैसे पे क्लोजिंग दी। तकरीबन एक दशमलव छत्तीस परसेंट की गिरावट जेके सीमेंट में जो है शुक्रवार के ट्रेडिंग सेशन में आपको देखने को मिली। शुक्रवार के ट्रेडिंग सेशन में एनएसई पर यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ इक्यासी की क्वांटिटी में जेके सीमेंट में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से सड़सठ हज़ार आठ सौ पच्चीस की क्वांटिटी में जेके सीमेंट में शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है। तकरीबन इक्यावन दशमलव उनसठ परसेंट के करीब में जो है जेके सीमेंट में शेयरों की डिलीवरी यहाँ पर उठती हुई दिख रही है, यानी कि डिलीवरी की परसेंटेज मात्रा 50 परसेंट से अधिक है, यानी कि लोगों का ट्रस्ट अभी भी सीमेंट सेक्टर में बना हुआ है। और जो ये बजट पेश हुआ है दोस्तों, इंडियन गवर्नमेंट ने जो अपना ये 2021 का जो बजट पेश किया है, इसमें फार्मा सेक्टर के साथ साथ इंश्योरेंस सेक्टर के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी जोर देने की बात कही जा रही है। तो इससे लोगों को एक नई उम्मीद जगी है कि शायद सीमेंट सेक्टर में एक बढ़िया हो सकता है, और यदि आपने इसके स्टॉक को होल्ड करके रखा है तो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी बात है। अब जेके सीमेंट के चार्ट को देखें तो चार्ट क्या बोलता है दोस्तों, जेके सीमेंट का जो चार्ट है ये भी डब्लू कर्व बनाता हुआ यहाँ पर दिख रहा है। बीच में डब्लू बना था लेकिन वो ब्रेक नहीं हुआ था, यू बना था, लेकिन यू शेप से अब ये शेयर कन्वर्ट होकर डब्लू शेप में आ गया है। जब भी किसी स्टॉक्स में दोस्तों डब्लू शेप बनता है, या तो वहाँ से गिरावट वापस आती है या तो वहाँ से शेयर जो है एक नई ऊंचाई पर जाता है। लेकिन इसका जो बावन वीक का हाई है, ऐसा लग रहा है कि यहाँ जो है अब इसका बावन वीक का हाई भी ब्रेक होगा, जो पिछले महीने सात जनवरी को बना था। तो यदि आप लोगों ने जेके जेके सीमेंट में अपना पोजीशन बनाया है तो अभी आपको होल्ड करना चाहिए। जब ये स्टॉक दोस्तों इक्कीस सौ दो हज़ार के नीचे जाए तब आपको यहाँ पर एग्जिट करना चाहिए। लेकिन यदि आप थोड़ा सा टाइम देंगे तो जेके सीमेंट आपको प्रॉफिट बनाकर जरूर देगा। सबसे बड़ी चीज़ कि जेके सीमेंट के यदि आप कैंडल स्टिक चार्ट को देखें और खासकर वनडे कैंडल स्टिक के चार्ट को देखें तो एक चीज़ कॉमन नज़र आती है कि जेके सीमेंट में यदि एक दिन गिरावट आती है, सेलिंग आती है, तो अगले दिन जो है इसमें बड़ा जंप जो है बाइंग का देखने को मिलता है। इसके आप वॉल्यूम चार्ट को देख लीजिए कि जिस ज, आग, यदि आज जो है इसमें गिरावट आई तो अगले दिन जो है दबाकर इसमें लोग खरीदारी करते हैं। यानी लोग अपॉर्चुनिटी तलाश रहे हैं जेके सीमेंट में, क्योंकि उनको पता है कि आने वाले टाइम में जेके वाइट सीमेंट, जेके बिरला पुट्टी, इन चीज़ों की डिमांड हमेशा बनी रहेगी। तो वो लोग छोटे लेवल पर यानी गिरावट में खरीदना पसंद करते हैं। और जिन जिन लोगों ने लॉकडाउन में ख़रीदा होगा वो आज तकरीबन दोस्तों तीन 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 सौ परसेंट का रिटर्न यहाँ पर मिलता हुआ उनको दिखा। तो मैं बार बार बोलता हूँ कि किसी भी स्टॉक को खरीदिए, आप पेशेंस के साथ जो है धैर्य के साथ उसमें अपना पोजीशन बनाए रखिए, हड़बड़ाइए बिल्कुल मत, क्योंकि जैसे ही आप हड़बड़ाते हैं वो शेयर दो आपके हाथों से निकल जाएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट में एक कमेंट कीजिए कि आप लोगों ने लॉकडाउन में किन किन स्टॉक को सस्ते भाव पे ख़रीदा था और बेच दिया और आज जो है वो अपने चार गुने तकरीबन 400 परसेंट के रिटर्न के साथ ट्रेड कर रहा है। यदि आप ये कमेंट करेंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का एक बार तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग इतना सारा प्यार मुझे देते हैं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें दोस्तों।